नमस्कार, मैं श्रीकांत चौहान आप सभी का ट्रेड टॉक के पॉडकास्ट में स्वागत करता हूँ। सबसे पहले अगर हम ग्लोबल मैक्रोज की अगर बात करें तो वो हमारे लिए काफ़ी पॉजिटिव है। बॉन्ड यील्ड गिर चुका है 4.65 से अभी 4.55 परसेंट आ चुका है और क्रूड के दामों में भी अच्छी खासी गिरावट हमने देखी है। 85 डॉलर्स पर बैरल से अभी वो 81 डॉलर्स पर बैरल आ चुका है। साथ ही साथ डॉलर इंडेक्स भी 105 पे है और पिछले तीन या चार दिनों से अगर एफ की अगर एक्टिविटी देखें तो उन्होंने लगातार फ्यूचर्स में अपनी पोजीशंस को या तो कम किया है या तो लॉन्ग किया है। इसी के बेसिस पे हमें लगता है कि हमारे मार्केट्स में भी मूड तेज़ी का बन सकता है। एशियन मार्केट्स में हमने कुछ वीकनेस देखा है या तो कुछ साइडवेज सॉर्ट ऑफ एक्टिविटी देखी है, लेकिन इंडियन मार्केट्स के लिए हमें लगता है कि ये मैक्रोज काफ़ी पॉजिटिव है and based on this macros हमें लगता है कि मार्केट में तेज़ी का मोमेंटम और बन सकता है। 19,400 के ऊपर की क्लोजिंग निफ्टी के लिए पॉजिटिव है। कल के दिन में 19,300 के लेवल से अच्छी खासी हमने रिकवरी देखी, 400 के ऊपर की क्लोजिंग है। अभी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल्स है 19,460 एंड 19,550। इन लेवल्स के करीब निफ्टी आने वाले दिनों में हम आते हुए देख सकते हैं। यहाँ पे हमें स्टॉप लॉस हमारा रिवाइज करना है। 19,300 के करीब हमारे लॉन्ग पोजीशंस के लिए हमें स्टॉप लॉस रखना है और हायर लेवल्स पे जैसे मैंने बताया 19,460 और 550 के लेवल्स के करीब हम कुछ पोजीशंस को कम कर सकते हैं। साथ ही साथ बैंक निफ्टी, यहाँ पे हमने कल के दिन में एक ज़बरदस्त उछाल देखा और इसी वजह से हमें लगता है मार्केट का मोमेंटम और भी स्ट्रांग हो सकता है। कई सारे प्राइवेट बैंक्स में अच्छा खासा मोमेंटम डेवलप हुआ है। ICICI bank, Axis bank days high की तरफ क्लोज हुए हैं और हमें लगता है कि 43,400 के लेवल्स के ऊपर बैंक निफ्टी में एक अच्छा खासा स्ट्रांग मोमेंटम बना रहेगा। 43,900 के ऊपर हमें लगता है कि अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग बन सकती है जो बैंक निफ्टी को एक बार 44,300 तक लेके जा सकती है। तो ब्रॉडली हमें लगता है कि मार्केट का मोमेंटम अच्छा हो सकता है और हमें कोई भी करेक्शन अगर मार्केट में आता है तो उसे एज अ बाइंग अपॉर्चुनिटी करके कंसिडर करना चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप सभी से मैं आज के लिए विदा लेता हूँ। धन्यवाद।